जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है parag, आप देख रहे हैं knowledge library और आज हम बात करने वाले हैं 7 सिस्टर्स Of India के बारे में कि आखिर ये चीज़ है क्या, 7 sister of india. अगर आप इस बारे में जानते हैं तो आप इस वीडियो को स्किप कर सकते हैं और अगर आप इस बारे में नहीं जानते हैं तो go ahead with this video. तो अपन बात करेंगे सबसे पहले कि 7 सिस्टर्स Of India है क्या चीज़, इन्हें 7 सिस्टर्स Of India क्यों कहा जाता है। क्योंकि देखिए, अगर आप upsc की तैयारी कर रहे हैं तो छोटे-छोटे एग्जाम्पल्स आपके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होते हैं। अगर आप एसे लिख रहे हैं या फिर आप जीएस का पेपर लिख रहे हैं तो उसमें इन केस अगर north east के बारे में कोई बात आ जाती है और आप इन सारी चीज़ों को एक एज एन एग्जाम्पल आप उस कॉपी में लिखते हैं तो ये एक अलग और एक अच्छा इम्पैक्ट क्रिएट करती है एग्जामिनर के सामने। तो ऐसी छोटी-छोटी चीज़ें तैयार करके ही अपन सागर को भर सकते हैं। तो चलिए अपन बात करते हैं 7 सिस्टर्स Of India की कि आखिर 7 sister of india है क्या चीज़, देखते हैं। देखिए, ये है india का मैप और आप देख रहे हैं ये है north east का हिस्सा, यानी उत्तर पूर्वी का ये हिस्सा है भारत का। और यहाँ पर टोटल 8 राज्य हैं, यहाँ पर टोटल 8 स्टेट हैं। उनमें से जो 7 स्टेट हैं वो कौन-कौन से स्टेट हैं वो मैं आपको आगे बताने वाला हूँ, लेकिन अभी आप जान लीजिए कि उनमें से जो 7 स्टेट हैं उनको 7 सिस्टर्स Of India कहा गया है। किसके द्वारा कहा गया है? ज्योति प्रकाश साकिया द्वारा इनको 7 sister of india की संज्ञा दी गई है। अब इनको 7 sister of india क्यों कहा गया है? क्योंकि ये जो 7 स्टेट हैं ये एक दूसरे पर डिपेंडेंट हैं, ये एक दूसरे पर निर्भर हैं। किस चीज़ के लिए निर्भर है ये एक दूसरे के ऊपर? ये एक दूसरे के ऊपर निर्भर है राजनीतिक रूप में, सामाजिक रूप में और आर्थिक रूप में। ये इन तीनों रूपों में एक दूसरे पर बहुत ज़्यादा निर्भर रहते हैं, इसलिए इनको ज्योति प्रकाश साकिया ने 7 sister of india कहा है। तो चलिए जानते हैं कि आखिर ये स्टेट हैं कौन-कौन से। देखिए, ये है north east का पार्ट, ये वाला पार्ट, ये वाला पार्ट मैं आपको दोबारा दिखा देता हूँ। देखिए, ये वाला पार्ट, ये वाला पार्ट यहाँ पर देखिए, सबसे पहले जो है वो है अरुणाचल प्रदेश। सबसे पहले जो है वो है अरुणाचल प्रदेश, उसके बाद है असम, उसके बाद है नागालैंड, फिर मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा और मेघालय। ये जो 7 स्टेट हैं इनको 7 सिस्टर्स Of India की संज्ञा दी गई है। इनकी जो कैपिटल है उनको आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर आप इनकी कैपिटल्स को देख सकते हैं। अरुणाचल प्रदेश की कैपिटल है ईटानगर, असम की है दिसपुर, मणिपुर की है इम्फाल, मेघालय की शिलोंग, मिजोरम की ऐज़वाल, नागालैंड की कोहिमा और त्रिपुरा की अगरतला। ये सारी इनकी कैपिटल्स हैं इन सारे स्टेट्स की। अब अपन नेक्स्ट स्लाइड में जानते हैं कि आखिर इन्हें ऐसा क्यों कहा गया, इनके बारे में और बात करते हैं। तो देखिए, उत्तर पूर्व में जो सात राज्य हैं, अरुणाचल प्रदेश, असम, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड एंड त्रिपुरा, इनको सात बहन के रूप में जाना जाता है। और सिक्किम को क्यों नहीं जा-, जाना जाता? क्योंकि जब इन 7 सिस्टर्स का गठन किया गया था तब सिक्किम एक स्टेट नहीं था, वो इन्हीं का एक हिस्सा था और सिक्किम भारत में बाद में शामिल हुआ है, तो इसलिए इसको सेवन, इस, इसलिए इनको 7 सिस्टर्स ऑफ इंडिया में शामिल नहीं किया गया, ठीक है। और ये मैंने आपको पहले ही बताया कि ये एक दूसरे पर बहुत ज़्यादा निर्भर करते हैं राजनीतिक, सामाजिक और आर्थिक तौर पर, तो इसलिए इनको 7 सिस्टर्स ऑफ इंडिया कहा जाता है। इसकी हिस्ट्री क्या रही है? देखिए इनकी हिस्ट्री, इसकी हिस्ट्री ये रही है कि जब 1947 जब भारत आज़ाद हुआ था तो वहाँ पर ये 7 राज्य नहीं थे, वहाँ पर राज्य थे केवल 4, ठीक है। और वो 4 राज्य कौन-कौन से थे? मणिपुर, त्रिपुरा, असम और मेघालय, ठीक है। और इन सब की राजधानी थी शिलोंग। लेकिन बाद में देखिए 1963 में, देखिए मैं बताऊँ, 1963 में नागालैंड बना है, 1972 में मेघालय बना है, 1972 में मिजोरम, अ, यूनियन टेरिटरी बना है और सबसे लास्ट में 1987 में अरुणाचल प्रदेश को प्रदेश का दर्जा मिला। और इन राज्यों में बोडो, निशी, गारो, नागा और भूटिया के अलावा भी कई जनजातियां इनमें रहती हैं। ये इसकी हिस्ट्री है। ये फेमस क्यों है? देखिए यहाँ पे प्राकृतिक संपदा बहुत ज़्यादा है। प्राकृतिक संपदा मतलब यहाँ पर आप देखेंगे कि ये जो सातों स्टेट हैं ये सिर्फ एक दूसरे पर निर्भर करते हैं राजनीतिक, सामाजिक और आर्थिक तौर पर। बाकी अगर आप इन सब, इन तीन चीज़ों को हटा के देखेंगे तो ये एक दूसरे से बहुत ज़्यादा भिन्न है, बहुत ही ज़्यादा भिन्न है। यहाँ पर बहुत सारे जनजातियाँ रहती हैं, बहुत सारे लोग रहते हैं, अलग-अलग किस्म के लोग रहते, लोग रहते हैं। तो इसलिए यहाँ पर इतनी, और इसी चीज़ के कारण north east इंडिया भारत में ही नहीं अपितु पूरे विश्व में इस चीज़ के लिए फेमस है, क्योंकि यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें हैं देखने के लिए, एक अलग ही मज़ा आता है north east इंडिया में जाने पर। और सबसे बड़ी बात है वो है कि ये छोटे से प्रदेश में 220 से भी, 220 से भी ज़्यादा नस्लों के लोग निवास करते हैं, जो अलग-अलग भाषाएं बोलते हैं, अलग-अलग उनका रहन-सहन है, अलग-अलग उनके पारंपरिक तौर तरीके हैं। इन सब चीज़ों की बहुत सारी विविधताएं होने के कारण इनको 7 सिस्टर्स ऑफ इंडिया कहा गया है। अगर ये जानकारी आपको समझ में आई हो तो सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में। जय हिंद, जय भारत।